फ्रेंज आज मैं आपको एक ऐसा चमतकारी उपाई बताने वाली हूँ कि आप भी हैरान हो जाएंगे उससों कर बहुत बार मैंने ये अपने क्लाइंट्स को बताया और ये बहुत जादा एफेक्टिव है इसमें क्या है कि जिन लोगों के घर में हमेशा लडाई रहती है किसी बिग्र है कलेश की कोई भी वज़ा हो सकती है कोई प्लानेटरी वज़ा हो सकती है कोई थर्ड पार्टी वज़ा हो सकती है जनली हम लोग घबरा जाते हैं जब हम लोगों के पार्टनर की लाइफ में कोई भी और थर्ड पार्टी आ जाती है वो थर्ड पार्टी कोई भी हो सकती है फ्रेंज जरूरी नहीं कि रुमैंटिक रिलेशन्शिप को बहुत जादा इंवॉल्ब्मेट कई बार्टन की ओती है फ्रेंज की ओती है बहुत की अगर इस तरह हैं कि आपकी लाइफ में भी कोई इशु है या हमेशा लडाई जगडा ही बना रहते है तो आपको क्या करना साथ कलियां लेनी हैं लसन की लसन जो आम हम घर में खाते हैं आप उसे बहुत पतली सी डंडी में उसे पिरो दे जैसे माला बनाते हैं वैसे पतली सी डंडी में उसे पिरो दे और अपने घर की छट पर रख दे जैसे जैसे वह लसन की कलियां सूखेंगी आपके घर से जितना भी कलेश है वो दूर हो जाएगा और अपने आप ही आपके पार्टनर को सही दिशा मिले